बांग्लादेश में जो बेरोजगारी की दर है वो मात्र 4.5% है। बांग्लादेश से जो गारमेंट का एक्सपोर्ट होता है, जो कपड़े का निर्यात होता है, वो 32 बिलियन डॉलर है। हमारे कपड़े के निर्यात से 4 गुना है। हमारा 8 बिलियन डॉलर है, उनका 32 बिलियन डॉलर है। और यह भी एक सच बात है कि जब अमेरिका और चीन की जबरदस्त ट्रेड वॉर और व्यापार का युद्ध चल रहा था तो 3 देशों ने उसका लाभ उठाया, उसमें से हम एक नहीं थे। हम उसके बहुत बड़े उसका लाभ उठा सकते थे, उसको लेवरेज कर सकते थे, लेकिन हम ऐसा नहीं कर पाए। बांग्लादेश, मेक्सिको और वियतनाम ने जो भी धंधा अमेरिका ने चीन से हटाया वो इन तीनों देशों में गया, हमारे पास वो धंधा नहीं आया, क्योंकि उस टाइम पर सरकार की कुरीतियों से पूरा का पूरा जो निर्यात क्षेत्र है, पूरी की पूरी जो इकोनॉमी है वो कुंठित थी। क्योंकि ये याद रखिएगा कि आज ये कोरोना के पीछे जरूर छिप रहे हैं, लेकिन कोरोना के पहले 8 तिमाही से लगातार हमारी इकोनॉमी गिर रही थी। बेरोजगारी की दर 45 साल में सबसे ऊंची थी, उपभोग ध्वस्त हो चुका था, निवेश हो नहीं रहा था, नौकरियां नष्ट हो रही थी। ये कोरोना काल से पहले की बात है। कोरोना ने इस दिक्कत को और बढ़ा दिया। और आज भी अगर सरकार चेत जाए तो देरी बात संभल सकती है। सरकार को क्या करना है? सरकार को उपभोग बढ़ाना है, सरकार को कंजम्पशन बढ़ाना है, मांग बढ़ानी है। लेकिन सरकार क्या कर रही है? सरकार फिर से आंख में धूल झोंकने का काम कर रही है। बेकार के जबानी जमा कर, बेकार के मुगालते। 35 लाख गवर्नमेंट एम्प्लॉइज को एलटीसी वाउचर मिलेंगे। कब मिलेंगे? जब आपको जितना धन मिलेगा उससे तिगुना आप खर्चा करिएगा। जीएसटी की जिन चीजों पर 12% से अधिक टैक्स लगता है वो खरीदिएगा और 31 मार्च से पहले खरीदिएगा तब मिलेगा। अगर मुझे 8,000 मिलना है तो क्या मेरी इस समय हकीकत है, जमीनी हकीकत कि मैं 24,000 खर्चा कर सकूं? तो कहीं पर सरकार की जो धारणा है, जो डायरेक्ट कैश ट्रांसफर करके लाभ मिलता, या तो समझ नहीं है या नियत नहीं है, ये साफ नहीं है कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं।